उत्तराखंड में Law comisson ने 23 कानूनों को समाप्त करने के सुझाव सरकार को दिए हैं। ये कहना है उत्तराखंड लॅा कमीशन के चैयरमेन जस्टिस राजेश टंडन का। उनसे खास बातचीत की हमारे संवाददाता नासिर हुसैन ने। आइए आपको सुनवाते हैं।
किसी भी राज्य में कानून इसलिए बनाए जाते हैं ताकि कानूनों का पालन हो और लोग उन कानूनों के हिसाब से चल सके, लेकिन कुछ कानून ऐसे होते हैं जो समय समय पर बदलते रहते हैं, यानी उन कानूनों की आवश्यकता नहीं रह जाती है। उत्तराखंड में 23 ऐसे कानून हैं जिनकी आवश्यकता अब नहीं रह गई है। Law comisson ने अपने सुझाव राज्य सरकार को दिए हैं। इस वक्त हमारे साथ Law comisson के चैयरमेन राजेश टंडन मौजूद हैं। उनसे जानने की कोशिश करेंगे कि आखिरकार वो 23 कानून ऐसे कौन से कानून हैं जिनकी आवश्यकता राज्य में नहीं रह गई है और ऐसे कौन से कानून हैं जिनकी आवश्यकता राज्य में अभी होनी चाहिए। राजेश जी, क्या मानेंगे जो 23 कानूनों का सुझाव आपने दिया है राज्य सरकार को, क्या इनकी आवश्यकता नहीं है और कौन से ऐसे कानून हैं जिनकी आवश्यकता अब राज्य में है?
2000 में जब उत्तराखंड उत्तर प्रदेश से बाइफरकेट हुआ तो उस समय उत्तर प्रदेश में जितने कानून थे वो सब एडॉप्ट कर लिए गए एडॉप्शन एक्ट के अंदर, और वो धीरे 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 सारे एडॉप्ट होते रहे यहाँ पर और धीरे धीरे सब चलते रहे। बाद में हमारी सरकार को हमारे जो मुख्यमंत्री जी हैं उन्हों उनको ये बात महसूस हुई कि बहुत से कानून हमारे निष्प्रभावी हो चुके हैं और जो कि यहाँ पर लागू भी नहीं हैं, वो उत्तर प्रदेश में किसी न किसी बात को लेकर रखा गया था, वो आज को यहाँ पर अनुपयोगी हो चुके हैं। इस तरह की प्रक्रिया हमारे सेंट्रल में भी हमारे पूज्य मोदी जी भी बराबर कर रहे हैं। बराबर स्टेटमेंट आता रहता है लॉ मिनिस्टर का कि कितने अनुपयोगी कानूनों को वो निरसन किया गया। यहाँ पर भी हमने वही प्रक्रिया शुरू किया निरसन करने।
कितने, कितने कानून ऐसे हैं जो निष्प्रभावी हो चुके हैं, इनकी संख्या कितनी है, और इसके अलावा और जो नए कानून बनाने की बात कही है, जिनमें संशोधन की बात कही गई है, वो ऐसे कितने कानून हैं?
यहाँ पर हमने जो अभी सिफारिश दी है वो तेईस कानूनों के दी है उसको निरसन करने के लिए। इसके साथ ही साथ कुछ कानून ऐसे हैं जिनको कि मैं चाहता हूं कि यहाँ पर बने, उसका ड्राफ्ट पूरा दे दिया गया है, सरकार को दे दिया।
भ्रष्टाचार पर रोक लगाने के लिए बेनामी संपत्ति एक्ट लाने जा रही है सरकार, हाँ। किस तरह की व्यवस्था इसमें रहने वाली है, क्या कुछ कैसे इसको तय किया जाएगा कि बेनामी संपत्ति कौन सी है, कौन सी बेनामी संपत्ति नहीं है, क्या व्यवस्था इसमें रखी गई एक्ट में?
हमारी बेनामी संपत्ति के बारे में हमारी सेंट्रल एक्ट ने बराबर ये बात सुझाव दिया है कि बेनामी का मतलब वही होता है जो प्रॉपर्टी अपने नाम से न खरीदी जाए और दूसरे के धन से खरीदी जा रही है तो वो बेनामी हमारी प्रॉपर्टी कहलाती।
उत्तराखंड में ऐसे कानूनों को जिनकी आवश्यकता नहीं है, उनको खत्म करने के लिए Law comisson ने अपनी सिफारिशें कर दी है। इसके अलावा जो सबसे जरूरी है वो है बेनामी संपत्ति एक्ट, क्योंकि उसको सरकार लाने जा रही है, क्योंकि सरकार का जो नारा है कि वो भ्रष्टाचार के प्रति जीरो टॉलरेंस अपना रही है। अब देखना ये होगा कब तक ये कानून लागू होता है और इसका कितना फायदा उत्तराखंड की जनता को मिलता है। अपने सहयोगी मनु राजपूत के साथ नासिर हुसैन, Khabrain Abhi Tak, देहरादून।